मूवी स्टार्ट होती है एक लड़के से जिसका नाम शू है। वो अपनी नानी के साथ कुछ वक्त गुजारने के लिए उनके घर आता है। गाड़ी से उतरकर जब घर की तरफ़ जाने लगता है तो उसे कुछ प्लांट्स के साथ खेलती हुई एक बिल्ली नज़र आती है। उसको लगता है कि जैसे उसने प्लांट्स में एक छोटी सी लड़की को देखा है, जो लड़की उससे और उस बिल्ली से छुप रही थी। पर इससे पहले कि वो कुछ डिटेल्स जान सकता, उसकी नानी शू को बुलाती है और शू वहाँ से चला जाता है। शू जैसे ही वहाँ से जाता है, ये छोटी सी लड़की उस बिल्ली से बचते हुए वेंट के नीचे चली जाती है। पता चलता है कि वेंट के नीचे कूड़े के दरमियान में इसका घर है। इस लड़की का नाम Arrietty है, जो कि यहाँ पर अपने मॉम और डैड के साथ रहती है। यहाँ पर ये लोग छोटी छोटी वो चीजें इंसानों से ले लेते हैं, जिसके गायब होने से इंसानों को कुछ खास फ़र्क भी ना पता चले। इसीलिए इन लोगों को बोरोवर्स कहते हैं, यानी कि उधार लेने वाले लोग। थोड़ी देर के बाद हम Arrietty के डैड को देखते हैं, जो कि अपने बोरोइंग मिशन से घर वापस आए थे। वो बताते हैं कि कैसे ऊपर एक नया लड़का रहने को आया है, जिसके बाद Arrietty भी अपने होने वाले इंसिडेंट के बारे में अपने पेरेंट्स को बताती है। रात को जब ये लोग खाना खा रहे थे तो Arrietty के डैड उसे कहते हैं कि तुम भी तैयार हो जाओ, अब मैं तुम्हें पहले बोरोइंग मिशन के ऊपर लेके जाऊँगा। Arrietty तो इस बात से बहुत ज्यादा खुश होती है, जिसके बाद वो एक छोटे से बैग में कुछ जरूरी सामान रख कर अपने डैड के साथ निकल पड़ती है। यहाँ पर एक छोटी सी जगह पर धागे जैसी पुली बनी हुई थी, जिसकी वजह से ये लोग एक लैब पे जाते हैं, जहाँ पर Arrietty के डैड ने काफी सारे इंस्ट्रूमेंट्स रखे थे। वो डबल टेप काट कर अपने पाँव के साथ लगाते हैं। इतनी ही देर में Arrietty एक छोटे से होल से बाकी बाहर के बड़े लोगों को खाना खाते हुए देखती है। जब रात होती है और सारे बड़े लोग वहाँ से चले जाते हैं तो ये लोग किचन में एंटर होते हैं, जहाँ पर Arrietty इतने बड़े बड़े फर्नीचर को देखकर बहुत ही ज्यादा हैरान होती है। उसके डैड दूर पड़ी एक टेबल पर पॉइंट करते हैं, जिसके ऊपर एक शुगर पॉट था, और बताते हैं कि हमने वहाँ तक पहुँचना है। जिसके बाद ये लोग एक थ्रेड जैसी रस्सी के साथ नीचे उतरते हैं और Arrietty के डैड अपने पाँव पे लगी टेप के साथ एक मकड़ी की तरह उस टेबल पे चढ़ते हैं और वहाँ टी पॉट तक पहुँच जाते हैं। Arrietty भी बिल्कुल ऐसा ही करते हुए अपने डैड तक पहुँचती है, जहाँ पर उसके डैड उसे एक शुगर क्यूब देते हैं और वो उस क्यूब को अपने बैग में रख लेती है। यहाँ पास ही ज़मीन पे पड़ी हुई उसे एक पिन मिलती है, जिसको Arrietty उठा लेती है और एक सॉर्ड की तरह रख लेती है। उसके डैड Arrietty से कहते हैं कि ये तुम्हारी पहली बोरोइंग थी और इस बात से वो बहुत खुश होती है। अब एक छोटी सी जगह से गुजरते हुए वो एक ऐसी जगह पर आते हैं जहाँ पर बिल्कुल उनके साइज़ की छोटी छोटी चीज़ें थी। बिल्कुल एक घर बना था, जहाँ पर Arrietty के डैड उसे बताते हैं कि ये इंसानों का बनाया हुआ एक डॉल हाउस है। अब डॉल हाउस से निकलकर ये लोग एक टिश्यू बॉक्स के पास से होते हुए गुजर रहे थे, जहाँ पर Arrietty देखती है कि शू उसकी तरफ घूर रहा है और वो घबराहट में अपना शुगर क्यूब नीचे गिरा देती है। यहाँ पर शू उसे कहता है कि तुम घबराओ मत, मैंने तुम्हें सुबह देख लिया था और मेरी मॉम ने भी मुझे बताया था कि इस घर में कुछ छोटे छोटे लोग रहते हैं बट यहाँ पर वो इसकी बात का कोई जवाब नहीं देती, जिसके बाद वो और उसके डैड यहाँ पर खामोशी से चले जाते हैं। Arrietty अपने डैड से बहुत सॉरी कहती है। Arrietty के डैड उसे कहते हैं कि अब से काफी केयरफुल रहना होगा हमें, जिसके बाद रात को तो Arrietty को नींद ही नहीं आती है। अब खुद को रिलैक्स करने के लिए वो बाहर जाकर बैठ जाती है, जहाँ पर वो देखती है कि वेंट के पास शू आया है और उसने वहाँ पर कुछ रख दिया है। जब वो पास जाकर देखती है तो वो एक शुगर क्यूब थी और साथ ही एक पेज भी पड़ा था। यहाँ पर पहले कुछ सोचे समझे बगैर वो इसको उठा लेती है, पर फिर उसके जहन में कुछ आता है और वो उसे रखकर वहाँ से चली जाती है। इसके बाद Arrietty के पेरेंट्स उसे कहते हैं कि हमें लगता है कि अब इस जगह को छोड़कर चले जाना चाहिए, क्योंकि शायद इंसानों को हमारे बारे में पता चल गया है। इस बात से तो Arrietty की मॉम बहुत ज़्यादा घबरा जाती हैं, जिसके बाद उसके डैड कहते हैं कि कुछ दिनों के लिए तो हमें बोरिंग को रोक देना चाहिए, हम बाहर ना जाएं और ना ही कोई हमें देखे। अब हमें कुछ ही दिनों में इस घर को छोड़ के चले जाना होगा। थोड़ी देर के बाद Arrietty दोबारा उस शुगर क्यूब के पास जाती है तो देखती है कि उसके ऊपर बहुत ज़्यादा चींटियाँ थीं और वो पेज उठाती है जिसके ऊपर लिखा था कि you have forgotten something. अब वो इस पेज को वापस शो को देने के लिए जाती है, जहाँ पर वो खिड़की के बाहर उस पेज को रखती है और कहती है कि मुझे और मेरी फैमिली को प्लीज़ अकेला छोड़ दो। शो उसे कहता है कि मैं तुम्हारी मदद करना चाहता था और मैं तुम्हें देखना चाहता हूँ, बट Arrietty बहुत ज़्यादा घबराई हुई थी। इतनी ही देर में बाहर से एक क्रो आकर Arrietty के ऊपर हमला कर देता है, जिसको बचाने के लिए शू उस खिड़की के पास आता है और ऐसे ही सारा शोर सुनकर शू की मेड हारू भी अंदर रूम में आ जाती है। वो उस क्रो को मारने लगती है और शू बस बचाने के लिए Arrietty को अपने हाथ में पकड़ लेता है ताकि उसकी मेड ना देख सके। मेड उस क्रो को तो यहाँ से भगा देती है और साथ ही शू को कहती है कि तुम्हें अपनी दवाइयाँ लेनी होंगी। और इसी बातचीत के दरमियान में Arrietty वहाँ से छुप कर निकल जाती है। वो जब डॉल हाउस से घर वापस जा रही थी तो Arrietty के डैड उसे देख लेते हैं, जिसके बाद वो थोड़ा गुस्सा भी होते हैं और अपनी वाइफ से कहते हैं कि अब बस हमें इस जगह से चले जाना होगा। दूसरी तरफ हम देखते हैं मेड को, जिसको बहुत अरसे से शक था कि इस घर में कोई छोटे-छोटे लोग रहते हैं, जिसकी वजह से वो एक कुरियर कंपनी वाले को कहती है कि मुझे किसी पेस्ट कंट्रोल वाले का नाम और नंबर दे दो। रात को डिनर टेबल पर हमें पता चलता है कि शू को दिल की बीमारी है और वो अपनी नानी के पास इसीलिए रहने आया है क्योंकि कुछ ही अरसे में उसका ऑपरेशन होने वाला है। वो अपनी नानी से उस डॉल हाउस के बारे में पूछता है और नानी उसे बताती है कि ये तुम्हारे नाना ने बनाया था। उनको शक था कि शायद इस घर में छोटे-छोटे लोग रहते हैं और उनका शौक था कि वो इस घर में आकर रहना शुरू करें, बट इतने सालों में इस घर को किसी ने यूज़ नहीं किया। जिसके बाद वो शू को उस घर को अंदर से दिखाती हैं। उस घर में छोटा-छोटा फर्नीचर था, इवन कि किचन था जिसमें हर ज़रूरत की चीज़ थी और वो बिल्कुल एक रियल घर जैसा लग रहा था। दूसरी तरफ Arrietty बोरिंग करते हुए बहुत ज़ख्मी हो जाते हैं और एक छोटा लड़का उनको घर वापस लेकर आता है, जहाँ पर Arrietty पहली दफ़ा किसी और छोटे आदमी को देख रही थी।
यहाँ पर उसके डैड कहते हैं कि हमें जल्द ही इस घर को छोड़ना है और ये छोटा लड़का हमारी मदद करेगा एक नया घर ढूँढने में। Arrietty का बिल्कुल दिल नहीं था कि इस जगह को छोड़ कर जाए, जिसके बाद उसके डैड उसे बताते हैं कि यहाँ पर पहले भी दो बोरोइंग फैमिलीज रहती थी और वो गायब हो गई और इसी वजह से Arrietty के डैड उसे समझा रहे थे कि उन्हें ये घर भी अब जल्द छोड़ देना चाहिए कि कहीं उनके साथ भी कुछ ऐसा ना हो जाए। अब ये लोग बातें कर रहे थे कि अचानक से इनके घर की छत हिलने लगती है और ऐसे ही घर की छत उठती है और उनका पुराना किचन कोई उठा लेता है और उसकी जगह पर एक बहुत ही खूबसूरत सा किचन रख देता है। ये काम किसी और का नहीं, बस शू का था, जो कि उस डॉल हाउस की मदद से इनके घर को खूबसूरत और प्यारा बनाना चाहता था, इनकी मदद करना चाहता था। पर इसके साथ साथ Arrietty की फैमिली पैकिंग करने लग जाती हैं और अपने घर का सारा सामान बांध लेते हैं। अब इनके जाने का वक्त था और Arrietty शू को गुड बाय कहने के लिए जाती है, जहाँ पर शू थोड़ा उदास होता है और पहली बार उसने Arrietty को ठीक से देखा था। यहाँ पर वो Arrietty से कहता है कि तुम दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की हो और फिर साथ ही वो बताता है कि मैं तो सिर्फ तुम्हारी मदद करना चाहता था, तुम्हें अपना दोस्त बनाना चाहता था। इसके बाद वो उसे अपनी मेडिकल कंडीशन के बारे में भी बताता है। शू को लगता है कि ये सब कुछ उसकी वजह से हो रहा है कि Arrietty को अपना घर छोड़कर जाना होगा, जिसकी वजह से वो Arrietty से बहुत ज़्यादा सॉरी कहता है। अब दूसरी तरफ हम देखते हैं कि कैसे मेड जब क्लीनिंग कर रही थी तो उसे ज़मीन पे पड़ा हुआ एक क्रोबार मिलता है। जब उसे वो अलमारी में रखने लगती है तो अलमारी में ढेर सारा सामान बाहर आता है और फ्लोर पर उसे एक छोटी सी जगह मिलती है, जिसको खोलने के बाद उसे नीचे वो डॉल हाउस वाला किचन नजर आता है और उसके बीच में खड़ी Arrietty की मॉम भी नजर आती हैं। मेड को देखते साथ ही Arrietty की मॉम भी चीखने लगती हैं। दूसरी तरफ Arrietty को उनकी आवाज़ आती है और वो उनकी मदद करने के लिए उनकी तरफ भागती है। यहाँ पर तो मेड Arrietty की मॉम को उठाकर एक जार में बंद कर देती हैं और किचन में बाकी सारे जार्स के बीच में छुपा देती हैं, जिसके बाद वो शू को अपने रूम में लॉक करती हैं और उसी पेस्ट कंट्रोल कंपनी को कॉल करके बताती हैं कि यहाँ पर छोटे-छोटे इंसान हैं और मुझे उनको ज़िंदा पकड़ना है। जब Arrietty किचन में पहुँचती है तो उसे समझ आ जाती है कि घर की छत ऊपर से ख़राब हुई है और ना ही उसकी मॉम वहाँ पर है, तो इसका मतलब ये है कि किसी ने उनकी मॉम को पकड़ लिया है। Arrietty रोते हुए घबरा कर शू के पास जाती है, उसे विंडो से बहुत आवाज़ देती है। शू जब आता है तो उसे बताती है कि कैसे उसकी मॉम मिसिंग है। यहाँ पर शू उसे अपने साथ आने को कहता है। ये दोनों दरवाजे पर जाते हैं तो दरवाज़ा तो बाहर से लॉक था, जिसके बाद शू विंडो से बाहर निकलता है और साथ वाली विंडो तक जाता है, जहाँ पर Arrietty अपने छोटे साइज का फ़ायदा उठाते हुए अंदर जाकर विंडो को खोलती है और ये नीचे हॉल में पहुँच जाते हैं, जहाँ पर ये मेड को फ़ोन पर बात करते हुए समझ लेते हैं कि ये सारा काम इसी का है और इसी ने Arrietty की मॉम को कहीं छुपा कर रखा है। क्योंकि मेड का काम ज़्यादातर किचन का था तो शू को लगता है कि कहीं उसकी मॉम भी वहीं पर कहीं ना हो, जिसके बाद वो और Arrietty किचन में जाते हैं, अब ये लोग आसपास देख ही रहे थे कि मेड किचन के अंदर आती है। शू को अपने रूम से बाहर निकला देखकर वो बहुत ही ज़्यादा घबरा जाती है, जिसके बाद शू नोट करता है कि वो बार बार स्टोर के डोर की तरफ देख रही थी। इसका मतलब यही है कि उसने Arrietty की मॉम को वहीं पर छुपा कर रखा होगा। यहाँ पर शू बहाना करता है कि उसे बहुत ज़्यादा भूख लग रही है, तो मेड कुछ खाना बनाने की तैयारियों में लगी होती है, जिसके बाद वो Arrietty को इशारों में कहता है कि वो चली जाए स्टोर में अपनी मॉम को ढूंढने के लिए। अब यहाँ पर वो एक रस्सी की मदद से नीचे उतरती है और स्टोर रूम में जाने की तैयारियों में लग जाती है। Arrietty बहुत मुश्किल से स्टोर में पहुंचती है, जहाँ पर वो अपनी मॉम को आवाज़ देती है और जैसे ही उसकी मॉम उसकी आवाज़ सुनती है वो भी Arrietty को आवाज़ देती हैं। ऐसे ही Arrietty को नज़र आ जाता है कि उसकी मॉम एक जार में फंसी हुई है, जिसके बाद वो पिन को यूज़ करती है सॉर्ड की तरह और अपनी मॉम को बाहर निकालती है। इतनी देर में वहाँ पर शू भी पहुँच जाता है, जिसके बाद Arrietty की मॉम उसे देखकर बहुत ज़्यादा घबराती हैं। पर यहाँ पर Arrietty उन्हें समझाती है कि उन्हें कोई खतरा नहीं है शू से। बाहर इतनी देर में पेस्ट कंट्रोल वाले भी पहुँच चुके थे। मेड जब बाहर जाती है तो उनको कहती है कि अंदर घर के आए, जहाँ पर साथ नानी भी पहुँच चुकी थी। मेड नानी को भी कहती है कि मुझे वो छोटे छोटे लोग मिल गए हैं जिनकी आप बात कर रही थी, जिसके बाद वो नानी को उनका घर दिखाने के लिए जाती है, बट वहाँ पर कुछ भी नहीं था क्योंकि शू ने ऑलरेडी वो सारी चीज़ें हटा दी थी। जिसके बाद मेड लेके जाती है उनको डॉल हाउस के पास कि इनका किचन मिसिंग होगा, पर शू ने वो किचन भी वापस रख दिया था। इसके बाद फिर मेड कहती है कि मैंने एक छोटे आदमी को तो पकड़ लिया है, जिसके बाद जब वो जार उठाती है तो उसमें तो Arrietty की मॉम भी नहीं थी। मेड तो बहुत ज़्यादा घबरा जाती है कि ये सब हो क्या रहा है। नानी को एक छोटे से बर्तन में थोड़े से पत्ते नजर आते हैं, जिनसे वो समझ जाती है कि शायद मेड ठीक कह रही है। जिसके बाद शू भी अपनी नानी को बताता है कि ये लोग बुरे नहीं हैं, ना ही चोर हैं, ये लोग बॉरर्स कहलाते हैं। मेड गुस्से में उन सारे पेस्ट कंट्रोल वालों को कहती है कि वापस चले जाओ क्योंकि अब यहाँ पर तो कोई काम नहीं है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि Arrietty अपने पेरेंट्स के साथ इस जगह को छोड़कर चली गई है। ये लोग एक जगह पर स्टे कर रहे थे और Arrietty बहुत ही ज़्यादा डाउन फील कर रही थी। Arrietty के डैड कहते हैं कि वो छोटा नया लड़का हमें एक नए घर तक पहुंचा देगा। Arrietty को इतना बुरा फील होता है कि वो वहां से निकलकर बाहर चली जाती है, जहां पर उसे दोबारा से वो बिल्ली नजर आती है। ऐसे लगता है कि वो आंखों ही आंखों में कुछ बात कर रही हैं। जिसके बाद वो बिल्ली जाती है शू के पास और उसे खुद को फॉलो करने के लिए कहती है। वो छोटा लड़का एक टी केटल लेकर आया था जिसमें Arrietty और Arrietty की फैमिली अपना सामान रखते हैं ताकि इस जगह से जाकर किसी और जगह पर देख सकें, अपने रहने का बंदोबस्त भी कर सकें। इतनी देर में अचानक से Arrietty को आवाज़ आती है शू की और वो भागती है उस तरफ ताकि उसको एक दफ़ा दोबारा फाइनल गुड बाय कह सके। यहाँ पर शू से वो मिलती है और उसे thank you कहती है कि उसने मदद की उसकी फैमिली को बचाने के लिए और उसको साथ साथ विश करती है कि तुम्हारा ऑपरेशन अच्छे से हो जाए। शू उसको एक शुगर क्यूब गिफ्ट करता है, जिसके बाद Arrietty अपने बालों का क्लिप उतार कर शू को गिफ्ट के तौर पर दे देती है। जिसके बाद वो लोग निकल पड़ते हैं अपनी एक नई दुनिया बसाने के लिए और ऐसे ही मूवी एंड हो जाती है।